हेलो बच्चों, गुड मॉर्निंग। चलिए लेकर आया हूँ आपके सामने आंसर की जो आज तीन फरवरी को जो मेरा फाइनल एग्जाम हुआ था physics का, उसका मैं आंसर की लेकर आया हूँ। चलिए मिला लेते हैं कि कितना सही किया है, कितना गलत किया है। तो देखिए आपका यहाँ पर पहला क्वेश्चन, ये सेट आपका डी है, मैं बता देता हूँ, और ये फर्स्ट सेटिंग का है, ठीक है। तो आपका पहला क्वेश्चन इसमें क्या रखा है कि फोटो सेल किस पर आधारित है। इंग्लिश में photo cell is based on. आपका पहला ऑप्शन है केमिकल इफेक्ट ऑफ करंट या फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट या मैग्नेटिक इफेक्ट ऑफ करंट या इलेक्ट्रिक मैग्नेटिक इंडक्शन। देखिए फोटो सेल जो है वो फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट पर आधारित है, जो मेरा आइंस्टीन साहब ने दिए थे। यानी कि आपका यहाँ पे जो राइट आंसर होगा वो आपका option number B is the right हो जाएगा, बिल्कुल राइट, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर आपका दूसरा क्या कहता है, ठीक है ना। क्वेश्चन नंबर आपका दूसरा क्या रखा है कि कैथोड किरणें समूह है, यानी कि कैथोड रेज और ग्रुप ऑफ, यानी कि जो कैथोड रेज होता है वो किसका समूह से बनता है। तो आपका यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए इलेक्ट्रॉन्स। और इसका मैं अपोजिट बता देता हूँ कि जो मेरा एनोड रेज होता है, कैथोड के जैसा इलेक्ट्रॉन और मेरा जो एनोड होता है वो प्रोटॉन्स के जैसा होता है पॉजिटिवली, ठीक है। तो यहाँ पर आपका कैथोड रेज आर ग्रुप पूछा है ना, तो आपका यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा option number A is the right, बिल्कुल राइट, इलेक्ट्रॉन्स हो जाएगा, चूँकि नेगेटिवली होती है इलेक्ट्रॉन्स इसीलिए। चलिए अगला क्वेश्चन नंबर तीन में क्या करा, तीन में आपका क्वेश्चन कर रखा है कि रेडियो सक्रिय पदार्थ की अर्धायु कितनी होती है, यानी half life of radioactive substance is. देखिए बड़ा आसान है, कोई ज़्यादा मुश्किल है नहीं, ठीक है ना। तो यहाँ पर आपका जो राइट आंसर होगा वो ऑप्शन नंबर आपका सी, जो कि बिल्कुल राइट होगा, इस बात को याद रखिएगा। चलिए चलिए अगला क्वेश्चन नंबर देखते हैं हम लोग। क्वेश्चन नंबर चार क्या कहता है, क्वेश्चन नंबर चार आपका क्या रखा है कि छह गुणांक की एसआई इकाई क्या है, यानी SI unit of decay constant. देखिए डीके कांस्टेंट हम लोग यहाँ पर लेमदा को बोलते हैं, ठीक है, है ना। डीके कांस्टेंट यहाँ पर आपका क्या होगा, तो डीके कांस्टेंट जो होता है वो number of decay per unit second, यानी कि पर यूनिट सेकेंड, सेकेंड यानी कि वन बट्टा सेकेंड होता है, ठीक है। तो वन बट्टा सेकेंड को हम लोग क्या लिख सकते हैं, पहले ये बताओ। तो वन बट्टा सेकेंड को हम लोग हर्ज भी लिख सकते हैं ना, क्योंकि हर्ज यानी फ्रिक्वेंसी जो होती है वो टाइम पीरियड की क्या होती है, रेसिप्रोकल्स के बराबर होता है। तो इस हिसाब से आपका चार का right answer option number B hertz हो जाएगा, डी के कांस्टेंट का यूनिट। चलिए आगे आपका कहता है पाँच में कि थोरियम के एक परमाणु में न्यूट्रॉन की संख्या क्या होगी, यानी number of neutrons in an atom of thorium is. देखिए आपका बड़ा आसान है जी, न्यूट्रॉन्स देखिए आपको पता होगा कि ए बराबर जो होता है, ये केमिस्ट्री physics दोनों में पढ़ना था, ए बराबर पी प्लस एन होता है, जहाँ ए का मतलब एटॉमिक मास होता है और पी का मतलब होता है प्रोटॉन्स की नंबर और एन का मतलब होता है न्यूट्रॉन्स की संख्या, ठीक है। तो हमें न्यूट्रॉन्स पूछा है, नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स, तो आपका एन बराबर कितना हो जाएगा, तो हो जाएगा ए माइनस पी हो जाएगा, यानी कि 230 में से मेरा 90 घटेगा। तो बताओ जीरो, तो 230 में से अगर आप 90 को घटाते हैं भाई, तो 90 को घटाओगे तो कितना आएगा, तो बताओ कितना आएगा, चार एक एक सौ चालीस आएगा, यानी कि आपका जो राइट आंसर होगा option number C is the right हो जाएगा, नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स 140 हो जाएगा थ्योरियम में। चलिए आगे क्वेश्चन नंबर हम लोग छः को देखते हैं, फटाफट देखते चलते हैं, ठीक है। देखिए क्वेश्चन नंबर छः में आपका क्या रखा है कि पी एन संधि डायोड का उपयोग करते हैं, यानी P N junction diode is used as किसके रूप में करते हैं, एम्पलीफायर के रूप में करते हैं कि ऑसिलेटर के रूप में करते हैं या मॉड्यूलेटर के रूप में करते हैं या रेक्टिफायर के रूप में। देखिए पी एन जंक्शन डायोड एक प्रकार की रेक्टिफायर होता है, ठीक है ना। यानी कि जब पी एन जंक्शन डायोड को मिलाते हैं तो हमें एक रेक्टिफायर बनता है जो हमें एसी को डीसी करंट में कन्वर्ट करने का मदद करता है। और इसका एक उल्टा भी होता है जिसको हम लोग इन्वर्टर बोलते हैं। वो इन्वर्टर क्या करता है, डीसी को एसी में कन्वर्ट करता है। जो हमारे घरों में लगा होता है, जो बैटरी से आने वाली करंट होती है वो डीसी होती है, बट इन्वर्टर क्या करता है, उसे एसी में कन्वर्ट कर देता है, जिसकी वजह से हमारा सारे रूम में करंट एसी का फ्लो होने लगता है, ठीक है। तो चलिए क्वेश्चन नंबर हम लोग सात का देख लेते हैं जी। सात का क्या करा, कह रहा है कि निवेशी वोल्टेज धारा को बढ़ाने वाले यंत्र को क्या कहते हैं, instrument use to increase input voltage या करंट। इनपुट वोल्टेज या करंट को बढ़ाने वाला डिवाइस को क्या कहते हैं। ज़्यादा कुछ हार्ड है क्वेश्चन नहीं, बड़ा आसान आसान क्वेश्चन आया था, बस आप लोग को समझने वाली बात था। देखिए इसका जो राइट आंसर होगा बाबू वो आपको होगा आपका एम्पलीफायर। एम्पलीफायर एक प्रकार की ऐसी इंस्ट्रूमेंट है, ये डिवाइस है जो इनपुट वोल्टेज या करंट को बढ़ाने का काम करता है, यानी कि सात का आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा एम्पलीफायर, ठीक है ना, प्रवर्धक। चलिए आ जाओ क्वेश्चन नंबर आठ में, संयुक्त सूक्ष्मदर्शी में प्रतिबिंब कैसा बनता है, यानी कि image form in the compound microscope. देखिए कंपाउंड माइक्रोस्कोप में जब भी पूछेगा तो आपको याद रखिएगा जो इमेज बनता है उसकी जो नेचर होता है, ठीक है ना, वो आपका वर्चुअल होता है, इन्वर्टेड होता है, यानी ऑप्शन नंबर सी आपका बिल्कुल राइट हो जाएगा बच्चों यहाँ पर। चलिए आ जाओ आगे, देखिए क्वेश्चन नंबर नौ, ये क्वेश्चन में क्वेश्चन तो है नहीं जी, ये टेन क्लास का क्वेश्चन पूछा गया आपके सामने, तो अगर आप टेंथ में भी पढ़े होंगे तो इतना आपको मेहनत करने की जरूरत नहीं पड़ेगा, ठीक है। तो मनुष्य कह रहा है कि मनुष्य के आँख के रेटिना पर किस वस्तु, किसी वस्तु का प्रतिबिंब कैसा बनता है। इससे आसान, इससे आसान क्वेश्चन तो आज तक तो हम देखे नहीं है जी। कह रहा है कि आँख के रेटिना पर किसी वस्तु का प्रतिबिंब कैसा बनता है, बताओ। वास्तविक बनेगा ना, उल्टा ही तो बनेगा, तब ना मस्तिष्क उसे सीधा करके हमें एक बताता है, यानी कि आपका ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, ए इज़ द बिल्कुल राइट हो जाएगा, वास्तविक और उल्टा और छोटा बनता है, वो भी मैं लिख देता हूँ, छोटा बनता है, ठीक है, लेकिन मस्तिष्क क्या करता है, उसे बड़ा करके बताता है।
चलिए आगे आ जाए क्वेश्चन नंबर दस में। क्वेश्चन नंबर दस में करा कि उत्तल लेंस का व्यवहार किसमें किया जाता है, ये क्वेश्चन में क्वेश्चन है जी। कन्वेक्स लेंस का यूज किसमें किया जाता है बताइए, निकट दृष्टि दोष में कि दूर दृष्टि दोष में कि जरा दृष्टि दोष में कि अविदुकता में। देखिए भाई, निकट दृष्टि दोष में हम लोग करते हैं अवतल लेंस का, यानी कि कॉन्वेक्स लेंस का। शॉर्ट साइटेडनेस में हम लोग करते हैं कॉन्केव लेंस का, लेकिन यहाँ पूछा उत्तल लेंस का किसमें करेंगे, तो आपको लॉन्ग वाला में करेंगे, यानी कि दीर्घ दृष्टि दोष। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल राइट हो जाएगा आपका, ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल राइट। चलिए आ जाइए क्वेश्चन नंबर ग्यारह। देखिए ग्यारह में क्या रखा है ना कि आसमान का रंग नीला प्रतीत होता है, the colour of sky is blue due to किसकी वजह से, बता सकते हैं? तो आपको बता सकते हैं किसकी वजह से। देखिए प्रकाश का परिकिरणन के नाम सुने होंगे, ठीक है ना, स्कैटरिंग ऑफ लाइट। तो स्कैटरिंग ऑफ लाइट की वजह से आसमान का रंग नीला प्रतीत होता है, ठीक है ना, इस बात को याद रखना, यानी कि option number B is the बिल्कुल राइट हो जाएगी, ठीक है ना। चलिए आगे आते हैं क्वेश्चन नंबर बारह। कहता है दो कला संबंध स्रोत के कारण प्रकाश की व्यतिकरण के फ्रिंज की चौड़ाई होती है, यानी कि इसको अगर इंग्लिश की बात करें तो इंग्लिश में आपका क्या होगा, ध्यान से देखिएगा। देखिए इंग्लिश में क्या होगा, देखिए इंग्लिश में क्या रखा आपका तेरह का क्वेश्चन नंबर है, the fringe width, the fringe width, the fringe width, ठीक है, in interference of light due to two coherent source, यानी कि इंटरफेरेंस की वजह से बनने वाला जो फ्रिंज होगा, चाहे ब्राइट चाहे तो आपका डार्क, वो किस पर डिपेंड करता है, यानी कि वो वेवलेंथ के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है, या हमको बताइए कि उसकी इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है, या हमको बताइए कि यहाँ पर उसके वेवलेंथ के स्क्वायर के प्रोपोर्शनल होता है, या इन्वर्सली स्क्वायर के प्रोपोर्शनल होता है। तो यहाँ पर आपका राइट जो होगा बिल्कुल आपका option number A is the बिल्कुल राइट, वो लेमदा के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है, उसकी जो क्या होती है, जो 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 विथ होती है डी, वो बिल्कुल इसकी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है, इस बात को याद रखना, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल राइट हो जाएगा। तेरह का आ जाइए, तेरह में क्वेश्चन का कि two source of monochromatic light is coherent when their phase are equal. बहुत अच्छा, फेज अगर उसका इक्वल होता है तो उसको हम लोग मोनोक्रोमेटिक लाइट ऑफ सोर्स कहते हैं ना, यानी कि बिल्कुल आपका यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी द बिल्कुल राइट हो जाएगा। अगर पढ़े होंगे ना तब सब समान सही बना होंगे। चलिए आगे आ जाइए कि डी ब्रोगली तरंग दैर्ध्य कौन से है वापस कल डी ब्रोगली वेवलेंथ का इक्वेशन क्या होगा, बड़ा आसान है जी। तो आपको लेमदा बराबर आप लोग नाम सुनेंगे एच बटा पी होता है, पी जहाँ पर मोमेंटम होता है तो मोमेंटम बराबर क्या होता है एम भी, यानी कि लेमदा बराबर हो जाएगा एच बटा एम भी, यानी कि राइट आपका बिल्कुल answer option number B is the right हो जाएगा। चलिए आगे आते हैं क्वेश्चन नंबर देखते हैं, क्वेश्चन नंबर पंद्रह में क्या कहता है, थोड़ा सा समझने की कोशिश करना। पंद्रह में कह रहा है कि एक इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन कितना? एक, यानी कि इलेक्ट्रॉन नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन की संख्या कितनी जी? एक, यानी कि एक इलेक्ट्रॉन यहाँ पर रखेंगे, एक इलेक्ट्रॉन, ठीक है, एक इलेक्ट्रॉन हो गया। और पाँच वोल्ट विभवांतर का त्वरित करती है, यानी कि आपका भी बराबर कितना दे रखा है? आपका भी बराबर दे रखा है पाँच वोल्ट। चलिए ठीक है भाई। तो इलेक्ट्रॉन द्वारा ऊर्जित ऊर्जा निकालिए, यानी कि आपको निकालना है ऊर्जा, एनर्जी। एनर्जी को हम लोग बोलते हैं डब्लू बोलो चाहे तो ई बोलो, तो आपको पता होना चाहिए कि डब्लू बराबर होता है वी क्यू, बोलो होता है कि नहीं? जहाँ पर आपका वी का मतलब वोल्टेज और क्यू का मतलब चार्ज। तो देखिए वोल्टेज कितना दे रखा था? पंद्रह दे रखा था, पंद्रह वोल्ट, और आपका चार्ज माने क्यू कितना दे रखा था? एक कुल एक इलेक्ट्रॉन, तो एक इलेक्ट्रॉन में जितना रहेगा उतना ही, यानी यहाँ पुट करेंगे पाँच वोल्ट गुने एक करेंगे एक इलेक्ट्रॉन, तो कितना आएगा? पाँच इलेक्ट्रॉन वोल्ट आएगा। यानी कि आपका जो बिल्कुल जो राइट आंसर हो जाएगा वो आपका ऑप्शन नंबर जो होगा वो बी, यानी पाँच इलेक्ट्रो वोल्ट होगा। पाँच हो गया वोल्टेज और इलेक्ट्रॉन हो गया इलेक्ट्रॉन पर चार्ज, जितना भी रहता है वन पॉइंट सिक्स गुने दस के पावर आपका उन्नीस माइनस में, तो ये आपका हो जाएगा बिल्कुल राइट ऑप्शन नंबर बी, इस बात को याद रखना। चलिए आगे आगे आते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर सोलह में करा है विद्युत क्षेत्र ई तथा विद्युत विभव वी के बीच का सही संबंध क्या है, यानी the relation between electric field and electric potential. बहुत ज़्यादा ये पोटेंशियल ग्रेडियंट का नाम सुने आप लोग हैं, जिसको बोलते हैं ई बराबर, या फिर इसी को हम लोग के भी बोलते हैं, इस बात को याद रखना। माइनस डी बी बटा डी आर होता है, इस बात को याद रखना। और मैं आपको ये भी जानकारी के लिए मैं बता दूं कि माइनस क्यों, देखिए माइनस इसलिए आता है पोटेंशियल ग्रेडियंट के फार्मूला में क्योंकि पोटेंशियल में जो चेंज होता है वो इलेक्ट्रिक फील्ड के अपोजिट डायरेक्शन में होता है, जिसकी वजह से हमें पोटेंशियल ग्रेडियंट के फार्मूला में यहाँ पर माइनस का साइन आता है। तो आपका यहाँ पर बिल्कुल जो राइट आंसर होगा, जी हाँ आप सही सोच रहे हैं, ऑप्शन नंबर ए, ए बिल्कुल आपका राइट हो जाएगा। चलिए आगे देखते हैं जी, क्वेश्चन नंबर सत्रह में करा कि आर दूरी पर रखे दो वैद्युत, आर दूरी पर रखे दो वैद्युत ध्रुव से बने निकाय वैद्युत स्थितिज ऊर्जा का अनुक्रमानुपाती होती है। ठीक है, यानी कि इसको मैं इंग्लिश में आपको मैं बता दूं, ये इंग्लिश में क्या लिखा हुआ है, देखिए इंग्लिश में आपका लिखा हुआ है the electrostatics energy of a system, ठीक है ना, of the system made by two electric dipoles, two electric dipoles kept at the distance are in proportional to. कहना नहीं कि दो गो इलेक्ट्रिक डायपोल्स है, देखिए यहाँ पर दो गो इलेक्ट्रिक डायपोल्स है, एक नहीं दो गो, दो इलेक्ट्रिक डायपोल्स लिखा हुआ है। और हिंदी में यहाँ पर क्या लिखा मैं आपको भी बता देता हूँ, देख लीजिए। यहाँ पर लिखा है कि यहाँ पर वैद्युत द्विध्रुव लिखा है, यानी कि बात क्वेश्चन में एकदम सही है। चलिए आगे आगे देखते हैं। कह रहा है कि electric electrostatics potential energy of the system made by, ठीक है ना, two electric, two electric dipoles, two electric dipole. यहाँ पर आपका जो इलेक्ट्रिक डायपोल्स है जी, ये डायपोल्स को नहीं होना चाहिए था, ये डायपोल्स की जगह आपका चार्ज होना चाहिए। क्या होना चाहिए था जी? चार्ज। देखिए यहाँ पर दो इलेक्ट्रिक चार्ज की वजह से बनने वाला जो इलेक्ट्रोस्टैटिक्स एनर्जी होती है उसकी फार्मूला मैं आपको बताता हूँ, वो होता है के क्यू वन क्यू टू बटा में आर होता है। जब दो इलेक्ट्रिक चार्ज होते हैं, यहाँ पर दो इलेक्ट्रिक डायपोल्स लिख दिया है, ठीक है, तो यहाँ पर जब चार्ज होगा तो एनर्जी और डिस्टेंस के बीच का संबंध क्या होगा, यू, ठीक है ना, इनवर्सली प्रोपोर्शनल वन बटा आर होगा, जो कि ऑप्शन में तो है ही नहीं है ना, यानी कि यहाँ पर आपका जो राइट आंसर होना चाहिए ऑप्शन में डी होगा, ठीक है ना। अगर यहाँ पर डायपोल्स के जगह अगर मान के चलो चार्ज रहता तो भी तो आंसर नहीं होगा, यानी कि आपका राइट यहाँ पर ऑप्शन में डी आपका बिल्कुल राइट जाएगी, ठीक है। चलिए आ जाइए, पिको फराड किसका मात्रक है, पिको फराड किसका मात्रक है, ये पूछने वाला ही बात नहीं क्वेश्चन है। देखो फराड जो होता है आप कैपेसिटर में पढ़े होंगे, फराड इतना माइक्रोफराड उतना माइक्रोफराड, तो माइक्रो हो चाहे पिको चाहे मिलो हो चाहे गीगा हो, वो सबका तो कैपेसिटी का ही ना फार्मूला होगा, आदि उसका यूनिट होगा, यानी ऑप्शन नंबर सी आपका बिल्कुल राइट होगा। चलिए आगे देखते हैं बाबू, 19 का क्वेश्चन कर रखा है कि किसी संधारित्र की धारिता निर्भर नहीं करती है, यानी कि capacity, capacity of any condenser does not depends upon. देखिए आपको, आपको पता होना चाहिए जो क्या होता है ना, जो आपका जो चार्ज होता है, चार्ज वो आपका डायरेक्टली प्रोपोर्शनल किसको होता है पता, वो आपके वोल्टेज के होता है। और जब यहाँ पर चार्ज को हटाते हैं बाबू तो यहाँ पर सी आता है कांस्टेंट, और उस कांस्टेंट को हम लोग बोलते हैं कैपेसिटेंस या फिर कैपेसिटी, और इस तरह से क्यू बराबर होता है सी बी। तो ये आपको एक बात बता देता हूँ कि जब भी कोई दो टर्म एक दूसरे के प्रोपोर्शनल बने हो, जैसे चार्ज और भी, तो ये इससे बनने वाला जो आपका कैपेसिटी आएगा सी, वो बिल्कुल ही चार्ज और वोल्ट पर डिपेंड नहीं करेगा। जैसे ओम्स का नियम में कहता है कि V is the directly proportional current, तो V बराबर होता है प्रोपोर्शनल को हटाने के बाद I R, और एक रेसिस्टेंस है, तो रेसिस्टेंस करंट और वोल्टेज पर डिपेंड नहीं करेगा। ठीक उसी प्रकार से कैपेसिटी वोल्टेज और चार्ज पर डिपेंड नहीं करेगा, बल्कि ये कैपेसिटी डिपेंड करेगा नेचर पर, साइज पर, ठीक है ना। तो यहाँ पर आपका क्वेश्चन पूछा कि किस पर डिपेंड नहीं करेगा, ऑफकोर्स चार्ज पर डिपेंड नहीं करेगा, यानी कि आपका बिल्कुल राइट हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, चार्ज पर डिपेंड नहीं करता है। आ जाइए आगे, आपका क्या रखा है जी 20 में कि एक गोलीय चालक की धारिता 1.0 माइक्रोफैराड है, यानी कि 1 माइक्रोफैराड, तो उसकी त्रिज्या क्या होगी। देखिए यहाँ पर आपको समझने वाली बात है जी, मैं इंग्लिश मीडियम में भी पढ़ देता हूँ कि the capacity of a spherical conductor is 1.0 microfarad, its radius will be. देखिए आपको इस बात को ध्यान में रखना कि यहाँ पर बताओ कैपेसिटी किसकी दिया हुआ है, स्फेरिकल कंडक्टर का। तो स्फेरिकल कंडक्टर के लिए कैपेसिटी का फॉर्मूला क्या होता है, four pi epsilon naught into R, into क्या होता है आर, आपको होता है इंटू आर होता है, रेडियस जिसको बोलते हैं। तो रेडियस यहाँ से निकाल लेंगे।
तो यहाँ से अगर आर बराबर निकालिएगा तो क्या आएगा, ये बटम चल जाएगा, तो वन बट्टा हो जाएगा four pi epsilon naught into में सी। अब वन बट्टा फोर पाई एप्सिलॉन नॉट क्या है, कोलम्बियन कांस्टेंट इसको बोलते हैं। तो इस हिसाब से कोलम्बियन कांस्टेंट का वैल्यू कितना होता है, नौ गुने दस के पावर नौ, सिंपल। और इंटू यहाँ पर हम लोग इंटू देंगे, आगे देख लीजिए थोड़ा सा, मैं, मैं कलर चेंज कर देता हूँ। देखो अब यहाँ पर क्या है सी, तो सी कितना है जी, एक माइक्रोफैराड। तो एक माइक्रोफैराड में कितने, किसमें, एक माइक्रोफैराड में कितना होता है फैराड, तो एक गुने माइक्रो की वैल्यू होता है दस की पावर माइनस छः। इसको सोल्व कर दीजिए तो यहाँ पर हो जाएगा नौ गुने, ठीक है ना, नौ गुने, अब दस की पावर नौ में से दस की पावर छः माइनस वाला जुड़ जाएगा यानी घट जाएगा, तो दस की पावर कितना आएगा, तीन आएगा। और नौ गुने दस की पावर तीन यानी एक हज़ार, है ना, तो एक हज़ार हो जाएगा, तो यहाँ पर नौ से गुने तो नौ हज़ार हो जाएगा। तो नौ हज़ार मीटर को हम किलोमीटर में चेंज करेंगे तो नाइन किलोमीटर आएगा, यानी कि आपकी बिल्कुल जो राइट होगा बच्चों वो ऑप्शन नंबर का सी इज द बिल्कुल राइट हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं तो इसी तरह से चलिए क्वेश्चन नंबर इक्कीस के देख लीजिए, बड़ा आसान है जी। किसी धातु का परावैद्युतांक क्या होगा, dielectric constant of the metal, बिल्कुल आसान question, option number D is the right, अनंत होता है और कितना होगा। चलिए आगे आते हैं बाईस का, फटाफट देखते जाओ। यदि किसी तर्क द्वारा निर्गत का मान उसके दोनों निवेशों को गुणों से प्राप्त होता है तो वह द्वार क्या है। यानी कहने का मतलब है बॉस कि एक लॉजिक गेट है जिसका आउटपुट है आपका क्या, गा वाई, जिसको हम लोग ऑब्टेन किया जाता है, प्रोडक्ट करते हैं ए और बी को, यानी कि जब ए प्रोडक्ट बी करेंगे बाबू और मिलेगा मेरा आउटपुट वाई, तो ऑफकोर्स ये एंड गेट की है ना, किस गेट की है ये, एंड गेट की आपकी बुलियन एक्सप्रेशन है। चलिए आगे आते हैं क्वेश्चन नंबर तेईस में बाबू, करा कि अर्धचालक में वर्जित ऊर्जा अंतराल की चौड़ाई लगभग कितनी होती है, तो एक वोल्ट, एक electronvolt, option number A is the बिल्कुल राइट। चलिए आगे देखते हैं हम लोग, ठीक है ना, कितना का आगे देखते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन कहता है चौबीस में, चौबीस को ध्यान से समझिएगा, कह रहा है कि यहाँ पर आपका सत्ताईस दे रखा है डेसिमल नंबर में, ठीक है, आपको चेंज करना बाइनरी नंबर, किसमें चेंज करना है, बाइनरी नंबर में, यानी कि सत्ताईस का। देखिए सत्ताईस का बाइनरी नंबर में चेंज करने क्या करेंगे, दो से डिवाइड करेंगे। और बाबू इस बात को याद रखना है, डिवाइड करने के बाद जो मेरा भागफल आता है उसको हम, ठीक है ना, नीचे लिखते हैं और शेषफल को नहीं लिखते हैं। तो दो से भाग देंगे सत्ताईस में तो तेरह दूनी नहीं कि तेरह मेरा भागफल होगा और छब्बीस आवेगा। तो जब हम क्या करेंगे, सत्ताईस में से तेरह घटा छब्बीस घटाएंगे तो एक आएगा शेषफल। इसी तरह से आगे हम लोग दो से लगाएंगे तो दो छक बारह, शेषफल एक ही आवेगा। फिर हम लोग दो से लगावेंगे, ठीक है ना, फिर हम लोग दो से लगावेंगे तो दो तिहाई छः आवेगा, लेकिन शेषफल तो आपकी जीरो आएगा, है ना। फिर तो आप तीन के लगाइएगा आप तो दो एकम दो ही आवेगा ना, दो एकम दो ही आवेगा। तो जब दो एकम दो ही आवेगा तो आपका यहाँ पर इस शेषफल भी एक ही आएगा। तो इस तरह से आपका राइट आंसर क्या होगा, तो देखिए एक एक दो हो गया और जीरो एक हो गया, ठीक है ना, और उसके बाद एक एक दो हो गया, यानी कि आपका देखा जाए तो ऑप्शन नंबर आपका बिल्कुल ही राइट डी वाला हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, आगे आपका क्या हो गया जी, आगे आपका क्वेश्चन क्या रखा है इसमें कि क्या रखा है कि in full wave rectifier input frequency is the पचास hertz then the output frequency is. देखिए एक रेक्टिफायर की एक प्रॉपर्टी है कि अगर रेक्टिफायर को इनपुट अगर हम फ्रिक्वेंसी पचास हर्ज देते हैं या भी कितनों हर्ज देते हैं तो उसकी आउटपुट डबल मिलती है। तो अगर पचास हर्ज रेक्टिफायर इनपुट हो रही है तो आउटपुट उसकी सौ हर्ज हो जाएगी। ऑप्शन नंबर सी तो बिल्कुल राइट। चलिए अगला क्वेश्चन का रखा है कि वैसी युक्ति जो मॉडुलन और मोडू डी मॉडुलर दोनों को कार्य करती है। The device which works on the modulation and demodulation is called modem modem modem, यानी कि option number C is the बिल्कुल राइट हो जाएगा बच्चों छब्बीस का। चलिए फटाफट आ जाओ, संचार उपग्रह की पृथ्वी की सतह की दूरी कितनी होती है, तो आपका छत्तीस किलोमीटर हो जाएगा, बिल्कुल आपका सत्ताईस का option number A is the right हो जाएगा बच्चों। चलिए आगे फटाफट देखते जाइए, संकीर्ण का मापन किया जाता है, attenuation is the measurement is, किसका मात्रा क्या होता है, आपका डिसिमल, डिसीबल, डिसिबल, जैसे ध्वनि का जो होता है ना उसी को हम लोग बोलते हैं। ओम तो आपका होगा रेसिस्टेंस का, महो तो आपका होगा, ठीक है ना, कंडक्टेंस का, और साइमन उसी का होता है। दोनों तो ये तो सेम है, ये तो दोनों सेम ही है, ठीक है ना। तो आपका डिसिमल आपका बिल्कुल राइट हो जाएगा, डिसिमल यानी कि अटेन्यूएशन यानी कि संकीर्ण का मात्रक होता है आपका डिसिबल। चलिए आगे आता है बाबू, कहता है ना कि प्रेरण कुंडली क्या उत्पन्न करता है, प्रेरण कुंडली क्या उत्पन्न करता है, what is the produce by the induction coil, induction coil क्या उत्पन्न करता है, तो आपका राइट आंसर हो जाएगा हाई करंट, यानी कि option number A is the बिल्कुल राइट हो जाएगा, उच्च धारा। चलिए आगे देखिए, आगे आपका क्या रखा है कि चुंबकीय क्षेत्र में बी का ऊर्जा घनत्व बराबर होता है, in the energy density of the magnetic field, energy density आपको पता होना चाहिए वन बट्टा बी स्क्वायर बट्टा टू सॉरी म्यू नॉट होता है ना, यानी वन बट्टा टू और बी स्क्वायर बट्टा म्यू नॉट होता है, यानी कि option number A is the बिल्कुल राइट हो जाएगा। अगर यही इलेक्ट्रिक फील्ड में बोलता तो इलेक्ट्रिक फील्ड का लिए एनर्जी डेंसिटी जो होता है वन बट्टा टू ही होता है, लेकिन उसमें इलेक्ट्रिक उसमें हो जाता है क्या, उसमें हो जाता है एनर्जी डेंसिटी एक बट्टा टू ई और स्क्वायर एप्सिलॉन नॉट इसमें हो जाता है, ठीक है ना। अगर इलेक्ट्रिक फील्ड के रूप में पूछता तो, लेकिन मैग्नेटिक फील्ड में पूछा तो आपका ऑप्शन नंबर ए तो बिल्कुल राइट हो जाएगा। ये आप पढ़े होंगे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव के चैप्टर में। चलिए आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर इकतीस। इकतीस में क्या रखा है कि तप्त तार एमीटर द्वारा प्रतिरोध धारा का मापा जाता है, यानी कि what value of the alternating current is measured by the hot wire ammeter. Hot wire और एमीटर के द्वारा किसको मापा जाता है, root mean square value. Option number D is the बिल्कुल, सी इज द बिल्कुल राइट। चलिए आगे देखते हैं जी, आगे का रखा है बत्तीस में आपका क्वेश्चन कि यदि डी एस क्षेत्रफल सदिश पर चुंबकीय क्षेत्र बी लंबवत होता है, डी एस क्षेत्र से चुंबकीय फ्लक्स क्या होगा, यानी कि यानी कि इंग्लिश में अगर बात की जाए तो if magnetic field B is the perpendicular to the surface area vector ds the the magnetic flux on the area will be. देखिए एक मैग्नेटिक फील्ड है बाबू जो परपेंडिकुलर है सरफेस से, ठीक है, परपेंडिकुलर है। मैग्नेटिक फील्ड कुछ इस तरह से है, मान लीजिए कि जो परपेंडिकुलर निकल रहा है किससे, सरफेस से निकल रहा है, है ना। कह रहा है magnetic field is the perpendicular to the surface, to the surface area vector, area vector ds, ठीक है ना, उसके परपेंडिकुलर है, यानी कि इलेक्ट्रिक फील्ड आपका परपेंडिकुलर नहीं, सॉरी मैग्नेटिक फील्ड आपका करा का परपेंडिकुलर है। देखिए ये आपका तो एरिया वेक्टर हो जाएगा, ये आपका हो गया डी एस या फिर डी ए, ये एरिया वेक्टर और ये मान लो सरफेस है, ठीक है। तो इसका एरिया वेक्टर ऊपर की तरफ है और इसके परपेंडिकुलर आपका मैग्नेटिक फील्ड है, यानी कहने का मतलब यहाँ 90 डिग्री है, तो मैग्नेटिक फ्लक्स कितना होगा, तो एक भी नहीं होगा, क्योंकि इस एरिया से मैग्नेटिक फ्लक्स यानी कि मैग्नेटिक फील्ड लाइंस पार ही नहीं होगा तो कहाँ से होगा। यानी कि आपको पता होना चाहिए कि मैग्नेटिक फ्लक्स बराबर फार्मूला होता है B D S cos theta, और थीटा ये 90 डिग्री होगा तो कॉस 90 पूरा जीरो हो जाएगा, यानी कि आपका ऑप्शन नंबर बिल्कुल डी इज द बिल्कुल राइट हो जाएगा, ठीक है। चलिए प्रतिबाधा का मात्रा क्या होता है, यूनिट ऑफ रिएक्टेंस, ये सब क्वेश्चन पूछे वाला नहीं है जी। आपका ऑप्शन नंबर ओम बिल्कुल राइट हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए इज द बिल्कुल राइट। देखिए इंपिडेंस की बात करिए, आपको मैं जानकारी के लिए बता देता हूँ, इंपिडेंस की बात करूँ, रिएक्टेंस की बात करो, कैपेसिटिव रिएक्टेंस की बात करो, इंडक्टिव रिएक्टेंस की बात करो, रेसिस्टेंस की बात करो, सबका मात्रक आपका होता है ओम ही, ठीक है ना, यानी कि बिल्कुल आपका राइट ऑप्शन ए हो जाएगा। चलिए आते हैं जी चौंतीस में, क्वेश्चन नंबर चौंतीस देख लीजिए, एक पूरे चक्कर में प्रत्यावर्ती धारा का मान कितना होगा, mean value of alternating current in full circle. देखो एक चक्कर कंप्लीट करता है तो बॉस तो आपका जीरो हो जाएगा, जैसे कहने का मतलब है आधा चक्कर किया पॉजिटिवली में और आधा चक्कर किया नेगेटिवली में, तो एक चक्कर का एवरेज कितना होगा बाबू, जितना पॉजिटिव हुई होगा उतना तो नेगेटिव ही ना होगा, तो एवरेज के लिए टोटल तो जोड़ोगे ना, तो पॉजिटिव नेगेटिव तो कितना टोटल जीरो ही ना आएगा, यानी ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल राइट हो जाएगा। चलिए आगे आ जाते हैं, करा if the phase difference between alternating current E M F, ठीक है ना, इज द फाई. देखिए कह रहा है ना कि जो फाई जो है वो अल्टरनेटिंग करंट, ठीक है ना, और वोल्टेज के बीच की फेस डिफरेंस है फाई, तो बताइए उसका पावर फैक्टर कितना होगा। तब कॉस पावर फैक्टर किसको बोलते हैं जी, कॉस फाई का। ऑप्शन नंबर ए इज द बिल्कुल राइट। ये सब क्वेश्चन में जान नहीं है। चलिए क्वेश्चन नंबर छत्तीस करिए, द वैल्यू ऑफ इसका इतना, इसका वैल्यू क्या होगा। देखिए अगर ये देखिए तो क्या लिखा हुआ है, म्यू नॉट एप्सिलॉन नॉट और पावर में लिखा हुआ है माइनस में एक बटा दो, तो माइनस में जब ये एक बटा दो लिखा हुआ है तो माइनस के बदले में क्या लिख सकते हैं हम लोग, हम लोग लिख सकते हैं वन बट्टा, ठीक है ना, म्यू नॉट एप्सिलॉन not और ये वन बट्टा टू के बदले में लिख सकते हैं रूट अंडर। तो वन बट्टा root under mu naught epsilon naught एक प्रकार की स्पीड ऑफ लाइट के बराबर होती है। ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव में आप पढ़े होंगे, यानी कि आपका बिल्कुल यहाँ पर जो राइट आंसर होगा स्पीड ऑफ लाइट के बराबर। तो स्पीड ऑफ लाइट कितना होता है, थ्री गुने दस की power eight metre per second. But बाबू गलती से आप लोग ये भी मार दोगे तो बहुत गलती हो जाएगा। यहाँ पर सेंटीमीटर लिखा है, सब सेंटीमीटर में कन्वर्ट है, तो हम लोग जानते हैं थ्री गुने दस की पावर एट मीटर में होता है, तो सेंटीमीटर में लाने के लिए सौ से क्या करोगे गुना, तो आठ दो दस सेंटीमीटर पर सेकेंड हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर बी आपका यहाँ बिल्कुल राइट होगा, इस बात को याद रखना। चलिए आगे आते हैं, क्वेश्चन नंबर देखिए सैंतीस करा है ना आगे कि an electron of the charge E moves parallel to the uniform lens of the force magnetic field B with velocity B the force acting on the electron. जी तो आप पढ़े हुए होंगे, लोरेंस फोर्स के नाम सुने हैं, हैं? यहाँ पर चार्ज खाली दे दिया ई, ठीक है ना, चार्ज है ई, मैग्नेटिक फील्ड है बी और वेलोसिटी है वी, तो आपको पता है कि फोर्स बराबर होता है क्यू वी बी, सिंपल। तो यहाँ पर आपको चार्ज की जगह खाली आपको ई लिख दिया है, तो बस ई बी बी हो जाएगा। चान है क्वेश्चन में, यानी कि option number A is the right हो जाएगा बिल्कुल। चलिए अड़तीस का ये करा है कि समान दिशा में वेग से गतिमान इलेक्ट्रॉन किरण पुंज की प्रकृति क्या होगा। अब अगर इलेक्ट्रॉन दो या बहुत सारे इलेक्ट्रॉन की किरणें पुंज जिसको बोलते हैं, अगर सीधे से जाएगी जी, तो ये दोनों तो सेम नेचर का ना है, तो जब दोनों सीधे जाएगा समान दिशा में जाएगा तो क्या लगता है ये सीधे ही जाएगा आगे जाके? नहीं, ये आगे जाके इससे रिफ्लेक्ट कर देगा, सॉरी विकर्षण करेगा। दोनों के बीच में यहाँ पर ही आपका अट्रैक्शन नहीं होगा बल्कि रिपेल होगा। तो रिपेल होकर यह धीरे धीरे फैलेगा, तो फैलेगा कहने का मतलब यहाँ पर क्या होगा, डाइवर्ज होगा ना। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन में बी इज द राइट, फैलेगा। चलिए उनचालीस का कर रखा है कि चुंबकीय क्षेत्र बी और मैग्नेटिक चुंबकीय आघूर्ण एम में धारा पास के अनुभूत बल आघूर्ण का मान क्या होगा। देखिए आपको यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ कि क्या होगा। यहाँ पर आपका बिल्कुल जो राइट आंसर होगी जी वो आपका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, बिल्कुल टाउ बराबर एम क्रॉस बी, ठीक है। चलिए आगे आ जाइए, क्वेश्चन नंबर देखते हैं हम लोग चालीस का। चालीस का क्वेश्चन कर रखा है कि स्वप्रेरित का एसआई मात्रा क्या होगा, SI unit of self induction. देखिए इंडक्शन का मात्रा जो होता है वो हेनरी होगा, option number D is the right बिल्कुल हो जाएगा। चलिए आगे कर रखा है यहाँ पर ही कि धातु के बने किसी गोलक की चुंबकीय क्षेत्र के दोलन करने में उसकी दोलन की गति होती है। देखिए on oscillating any metallic sphere in the magnetic field, आप ही बताइए अगर मान के चलो आप एडी करंट के नाम सुने, एडी करंट आप एडी करंट में देखे होंगे जरूर। होता क्या है कि जब हम लोग क्या करते हैं, दो गो चुंबक लेते हैं, एक नॉर्थ पोल और एक इधर मैंने लेता हूँ साउथ पोल, और इसके बीच में मैं किसी मेटेलिक, ठीक है ना, मेटेलिक स्पेयर को या फिर मेटेलिक सीट को मैं मोशन करवाता हूँ, तो होता क्या है कि मेटेलिक जो सीट होता है वो धीरे धीरे रुक जाता है। यानी कहने का मतलब कि अगर मैग्नेटिक फील्ड में किसी मेटेलिक सीट को मोशन करवाइएगा, यानी कि दोलन करवाइएगा, ऑसिलेट करवाइएगा, तो वो रुक जाएगा। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि यहाँ पर लेंजेस लॉ का नियम फॉलो करता है और उसमें एक एडी करंट उत्पन्न होता है, जिसकी वजह से उसमें रिटार्डेशन आ जाता है, समझे, डिसेलरेशन जिसको बोलते हैं, अबंधित, ठीक है ना, मंदित आ जाता है, मतलब उसमें रुका, रुकावट आने लगता है। और इसी के सिद्धांत पर मेरा क्या होता है, बुलेट ट्रेन काम करता है, जिससे ब्रेक लगाने पर बड़ी जल्दी ब्रेक लग जाता है। तो यहाँ नहीं के कहने का मतलब यहाँ पर आपका जो राइट आंसर हो जाएगा वो आपका option number B the right हो जाएगा, यहाँ रुक जाएगा, ठीक है ना, असलेट नहीं होगा बल्कि ये डीएसलेट हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर आगे हम लोग देखते हैं बयालीस, डायनेमो किस सिद्धांत पर कार्य करता है जी? बहुत ही आसान है जी, विद्युत चुम्बकीय प्रेरण, electromagnetic induction, option number B is the बिल्कुल राइट। चलिए आगे कहता है तिरपन तैंतालीस का, एक बंद चालक निकट के एक स्थित चालक में धारा उत्पन्न की जा सकती है यदि चुंबक और चालक के बीच अपेक्षित गति हो। ये तो फ्राइडे का फर्स्ट लॉ है यार। फ्राइडे का फर्स्ट लॉ क्या कहता है कि किसी भी कॉइल में इंड्यूस करंट कैसे होगा, जब मेरा कुंडली यानी कि कॉइल और बार मैग्नेट के बीच में रिलेटिव मोशन होगा तभी ना होगा, तभी तो होगा, कुंडली में करंट इंड्यूस होगा तब ईएमएफ बनेगा उसमें, यानी कि आपका ऑप्शन नंबर बिल्कुल यहाँ पर डी आपका बिल्कुल राइट हो जाएगा, ठीक है ना। चलिए आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर चौवालीस। चौवालीस में करा कहा है कि चाल कुंडली गैल्वेनोमीटर में प्राप्त धारा का मान समानुपाती होता है। The value of current obtained in the moving coil galvanometer. देखिए मूविंग कॉइल गैल्वेनोमीटर में जो करंट होता है बॉस वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है उसमें गैल्वेनोमीटर, मूविंग कॉइल गैल्वेनोमीटर में लगने वाले जो नीडल होते हैं उसकी डिफ्लेक्शन के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है, यानी कि I is the directly proportional to the deflection in the needle in moving coil galvanometer. यानी कि आपका बिल्कुल जो राइट आंसर होगा वो ऑप्शन नंबर ए द बिल्कुल राइट हो जाएगा बिना दिमाग लगाए हुए। चलिए आ जाओ आगे। करा कि एक गैल्वेनोमीटर को आमीटर में बदलने के लिए क्या किया जाएगा? अरे एक गैल्वेनोमीटर को आमीटर में बदलने के लिए बड़ा आसान है। हम लोग क्या करेंगे, हम एक लो रेसिस्टेंस को पैरेलल में जोड़ेंगे। ऐसे भी ए मीटर क्या होता है, आमीटर शंट रेसिस्टेंस से बनता है, तो लो रेसिस्टेंस को पैरेलल में जोड़ते हैं। लेकिन इसी का अगर गैल्वेनोमीटर को वोल्टमीटर में चेंज करना होता तो हम लोग उसे हाई रेसिस्टेंस को सीरीज में जोड़ते हैं, समझे। तो आपका यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा option number A the right हो जाएगा बच्चों, याद रखिएगा। चलिए आगे आ जाते हैं छियालीस में कि धारावाही ये कुंडली के केंद्र पर उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र क्या होता है? तो कुंडली के तल के लंबवत होता है। Option number B the right हो जाएगा। इंग्लिश में भी देख लो। देखा कहता है the magnetic field produce at the centre of the current carrying circular coil is the direct is the perpendicular to the plane coil. Option number B is the बिल्कुल राइट। चलिए ये सब क्वेश्चन में जान नहीं है जी। आगे देखिए, आगे क्वेश्चन कर रखा है कि किसी एम चुंबकीय घूर्णन वाले चुंबकीय लंबाई समांतर एन बराबर टुकड़ों में काटने पर प्रत्येक टुकड़ा क्या हो जाएगा? देखिए इसको ध्यान से समझिएगा, अगर सॉरी ध्यान से अगर समझते हैं आप, देखिए यहाँ पर क्या करा, ध्यान से समझने की कोशिश करिए। करा on dividing any magnet of magnetic moment parallel to its length. देखिए क्या रहा है ना, जैसे कोई एक बार मैग्नेट है, सपोर्टेड ये वाला, ठीक है ना, और इस बार मैग्नेट की इसकी लेंथ के क्रॉस क्या किया जा रहा है, काटा जा रहा है, ऐसे एकदम बराबर इक्वल पार्ट में काटा जा रहा है। देखिए ये मान लेते एक बार मैग्नेट है, ध्यान से समझिएगा तभी समझ में आएगा बॉस, वरना नहीं आएगा। और इसकी क्या कर रखा है, मैग्नेटिक मोमेंट दे रखा है बड़ा एम, और इसके लेंथ के क्रॉस काटा जा रहा है, ठीक है ना, प्रत्येक पार्ट में काटा जाए, जिसको मान लेते तो एन पार्ट में काटा जा रहा है, तो प्रत्येक पार्ट का मैग्नेटिक डायपोल मोमेंट कितनी होगी प्रत्येक पीस की, तो आपका आपका आधा जितना कटेगा उतना से डिवाइड कर दो ना, सबका बराबर बराबर मिलेगा, यानी कि option number A is the बिल्कुल राइट हो जाएगा, एम बटा एन। चलिए आगे देखते हैं जी अड़तालीस का क्वेश्चन करा कि निम्नलिखित में कौन शैथिल्य प्रदर्शित करता है, यानी हिस्टेरेसिस लूप किस मटेरियल से बनता है, ये कुछ सोचने वाली क्वेश्चन है जी। आपका ferromagnetic material, option number B is the right हो जाएगा। चलिए आगे देखते हैं, आगे कहता है कि ध्रुव प्रबलता एम से आर दूरी पर चुंबकीय विभव का मान होता है। जो बिल्कुल जो आपका जो राइट होगा वो ऑप्शन नंबर आपका बी इज द बिल्कुल राइट हो जाएगा, ठीक है ना। देखिए एक आपका पास बार मैग्नेट है, ठीक है, ये आपके पास एक बार मैग्नेट है और इसकी पोल स्ट्रेंथ है स्मॉल एम, और इससे आर दूरी पर एक बिंदु पी है, तो इस पर बिंदु पी पर कितना आपका निकलेगा, ठीक है, एक पोल स्ट्रेंथ जिसको बोलते हैं, जिसका एम है, उसका कितना मैग्नेटिक फील्ड निकलेगा, उसकी फार्मूला क्या होगा, तो ऑप्शन नंबर बी का बिल्कुल राइट हो जाएगा, mu naught M upon four pi R square. चलिए आगे क्वेश्चन नंबर देखते हैं, आवेश का रेखीय घनत्व का मात्रा क्या होता है, यानी लीनियर डेंसिटी ऑफ चार्ज। बाबू तो लेमदा बराबर होता है क्यू बटा आपका लेंथ, तो हो जाएगा कूलाम पर मीटर, यानी कि आपका ऑप्शन बिल्कुल ऑप्शन नंबर ए द बिल्कुल राइट हो जाएगा। चलिए आगे देख लेती है, वैद्युत क्षेत्र की विमाय सूत्र क्या होता है। देखिए आपको वैद्युत क्षेत्र बराबर क्या होता है, ई बराबर आपका एक फार्मूला होता है जी, फोर्स अपॉन होता है चार्ज, और विद्युत क्षेत्र इसी को बोलते हैं। तो फोर्स का होता है एम एल टी के पावर माइनस टू होता है, और यहाँ पर क्यू का आई टी, तो आई टी ऊपर जाएगा तो क्या हो जाएगा, टी भी माइनस में हो जाएगा और ए भी माइनस में हो जाएगा। तो इसको सोल्व करोगे तो एम एल टी के पावर माइनस थ्री जुट के माइनस माइनस और ए के पावर माइनस वन, यानी कि आपका जो राइट आंसर होगा वो बिल्कुल आपका ऑप्शन नंबर कौन सा होगा बता सकते हैं, ऑप्शन नंबर बी इज द बिल्कुल राइट हो जाएगा बच्चों, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर बावन में। क्वेश्चन नंबर बावन में क्या करा, थोड़ा सा समझने की कोशिश करना, ठीक है। देखिए क्वेश्चन नंबर बावन में कह रहा है कि आठ कुलाम ऋण आवेश में उपस्थित इलेक्ट्रॉन की संख्या कितनी होगी। देखिए तो क्यू बराबर आपको पता होना चाहिए कि एन ई होता है, ठीक है। तो आपको कह रहा है कि आठ कुलाम यानी कि यहाँ पर आठ दे रखा है, आवेश दे रखा है ना, तो एन, एन का मान पूछा है कितने इलेक्ट्रॉन होंगे, और ई के वैल्यू कितना वन पॉइंट सिक्स गुने दस के पावर माइनस उन्नीस होता है। तो इसको सोल्व करोगे तो इस भागा में चल जाएगा ना, तो कितना हो जाएगा, ये वाला हटाओगे तो यहाँ पर हो जाएगा अस्सी, ठीक है। तो कितना हो जाएगा सोलह पच्चीस अस्सी, और ये हो जाएगा दस के पावर माइनस उन्नीस ऊपर जाएगा तो प्लस में हो जाएगा, यानी कि पाँच गुने दस के पावर उन्नीस प्लस में। ऑप्शन नंबर ए तो बिल्कुल राइट, ठीक है बच्चों, यानी कि आपका ए बिल्कुल राइट हो जाएगा। चलिए आगे आते हैं क्वेश्चन नंबर तिरपन, करा कि पाँच कुलाम के दो बराबर विपरीत आवेश परस्पर पाँच सेंटीमीटर दूरी पर रखे हैं, तो इसका निकाय वैद्युत द्विध्रुव आघूर्ण क्या है। देखो दो गो चार्ज होता है, देखो आपको हमको ये बताइए कि इलेक्ट्रिक डायपोल मोमेंट में, यानी कि इलेक्ट्रिक डायपोल में एक तो आपका माइनस चार्ज होता है, एक तो आपका प्लस चार्ज होता है, और ये दोनों के बीच की दूरी होता है टू ए, ठीक है। इसको हम लोग बोलते हैं इलेक्ट्रिक डायपोल। आपका दोनों चार्ज में से किसी एक चार्ज की मैग्नीट्यूड दे रखा है, यानी कि क्यू बराबर आपका दे रखा है पाँच, और दोनों के बीच का डिस्टेंस दे रखा है, यानी कि टू ए बराबर डिस्टेंस बोल दो, आपका डिस्टेंस एक्स बराबर मान लेते हैं सपोर्ट पाँच दे रखा है, सेंटीमीटर में दे रखा है, इस बात को याद रखना। थोड़ा सा बढ़िया से सोल्यूशन करें। देखिए चार्ज बराबर दे रखा है पाँच कुलम, और डिस्टेंस जिसको हम लोग टू ए बोलते हैं, टू ए बराबर दे रखा है आपका पाँच सेंटीमीटर, तो इसको सेंटीमीटर को मीटर में चेंज करने के लिए क्या करेंगे, सौ से भागा, तो आ जाएगा पाँच गुने दस के पावर टू मीटर में आ जाएगा। अब इसको क्या करना है, इलेक्ट्रिक डायपोल मोमेंट निकालना है। तो इलेक्ट्रिक डायपोल मोमेंट हम लोग बोलते हैं पी, पी बराबर होता है क्यू इंटू टू ए, ठीक है। तो क्यू की जगह कितना रखेंगे, ये पूरा का पूरा पाँच, तब पाँच गुने टू ए की जगह ये पूरा, तब पाँच गुने फिर पाँच दस के पावर माइनस टू, तो कितना हो जाएगा पच्चीस पच्चीस, तो पच्चीस पच्चीस गुने दस के पावर माइनस टू हो जाएगा, यानी कि आपका ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल राइट हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। आगे करा के चौवन में कि धातु के आवेशित गोले के पृष्ठ से गोले के केंद्र की ओर जाने पर वैद्युत क्षेत्र क्या होगा। आपको पता है ये क्वेश्चन क्या पूछा है, बड़ा आसान क्वेश्चन है जी, बहुत आसान क्वेश्चन। कारण है एक आपके पास मेटेलिक स्फीयर है, ठीक है ना, धातु की बनी हुई, ठीक है। तो और इसको हम पॉजिटिवली चार्ज करेंगे बाबू, तो इसकी चार्ज कहाँ चल जाएगा, सारा का सारा सरफेस पर चला जाता है, चाहे कंडक्टिंग हो चाहे नॉन कंडक्टिंग की बात की जाए, है ना। कंडक्टिंग अगर सॉलिड है तो भी स्फीयर पर सरफेस पर रहेगा चार्ज, और अगर नॉन कंडक्टिंग है और हॉलो है तो भी सरफेस पर ही चार्ज रहेगा, और अगर कंडक्टिंग और हॉलो है तो भी चार्ज सरफेस पर ही रहेगा, ठीक है। लेकिन यहाँ पर चाहे कोई भी रहे, बात कर रहे हैं यहाँ पर सिर्फ मेटेलिक स्फीयर की, चाहे सॉलिड चाहे हो चाहे हॉलो हो, लेकिन करें इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होगा जब हम इसके सेंटर की तरफ जाएंगे, तो बाबू आपको पता होना चाहिए कि सेंटर की तरफ हम लोग जाते हैं कंडक्टिंग में मेटेलिक तो कंडक्टिंग होता है, तो कंडक्टिंग स्फीयर के अंदर में इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो होता है, तो ऑफकोर्स इसका कहने मतलब घटते जाएगा कि जीरो होते जाएगा। अगर मेटेलिक स्फीयर है तो उसके अंदर कहीं भी फिर तुम चल जाओ सेंटर की तरफ तो हमेशा जीरो ही मिलेगा, यानी कि आपका बिल्कुल जो यहाँ पर राइट आंसर होनी चाहिए वो आपका डी होनी चाहिए, बिल्कुल राइट। कंडक्टिंग के अंदर हमेशा इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो होता है उसके हर एक पॉइंट पर। लेकिन अगर यहीं पर बाबू मेटेलिक नहीं लिखता, लिखता नॉन कंडक्टिंग स्फीयर, तो आपका डिक्रीज होते जाता, समझे, जीरो नहीं मारते डिक्रीज। यहाँ पर मेटेलिक लिख दिया तो उसमें ही थोड़ा दिमाग लगाना पड़ेगा। ऑप्शन नंबर डी आपका बिल्कुल राइट हो जाएगा। चलिए आगे का रखा आपका बाबू कि an electric dipole are situated in a close surface, total electric flux coming out from close surface will be. अब करें एक क्लोज सरफेस के अंदर में टोटल एन बहुत सारे, यानी कि एन बहुत सारे डायपोल को रखा गया, तो टोटल फ्लक्स कितने होंगे, तो कितनों तुम डायपोल को रख दो, अगर एक डायपोल रहेगा तो माइनस क्यू प्लस क्यू करेगा तो दोनों तो चार्ज मिलाकर तो जीरो ही ना होगा जी। तो कितनों ही डायपोल को क्लोज सरफेस के अंदर रखा जाए तो टोटल चार्ज जीरो ही होगा। तो इस हिसाब से मेरा गॉसेस लॉ कहता है कि टोटल फ्लक्स होगा वन बट्टा एप्सिलॉन नॉट टोटल इनसाइड, यानी चार्ज का इनसाइड, अंदर क्लोज सरफेस के अंदर का टोटल चार्ज। तो टोटल चार्ज तो डायपोल के हिसाब से तो जीरो हो जाएगा, क्योंकि एक माइनस चार्ज एक प्लस चार्ज होगा, तो उस क्लोज सरफेस के अंदर टोटल चार्ज कितना हो जाएगा, जीरो। तो जीरो हो जाएगा तो आपका फ्लक्स भी जीरो हो जाएगा, यानी कि option number D is the बिल्कुल राइट। चलिए आगे आते हैं जी, कर रहा है आगे, आगे आपका क्वेश्चन कर रहा है छप्पन में, छप्पन का आपका क्वेश्चन कर रहा है कि in broad side on position the electric potential due to electric dipole. बहुत आसान है जी, ब्रॉड साइड पोजीशन को बोलते हैं हम लोग इक्वाटोरियल लाइन। तो इक्वाटोरियल लाइन पर इलेक्ट्रिक पोटेंशियल कितनी होगी, of course zero, option number C the बिल्कुल राइट। चलिए चलिए आगे देख लीजिए फटाफट, थोड़ा सा और है, थोड़ा सा और है, देख लीजिए। एसी परिपथ की शक्ति का केवल व्यय क्या होती है, in AC circuit power is lost only resistance, option number A is the बिल्कुल राइट। चलिए अंठावन में कह रहा है यहाँ पर आपका कि एक आपका दे रखा अल्टरनेटिंग करंट का इक्वेशन, यानी कि आई बराबर दे रखा है, ठीक है ना, जीरो पॉइंट सिक्स साइन सौ पाई टी, ये आपका दे रखा है, ठीक है, ये आपका दे रखा है। तो आपको मैं बताऊं, इसमें पूछ रहा है ना कि फ्रिक्वेंसी कितनी होगी। देखिए फ्रिक्वेंसी निकालने के लिए एक तरीका होता है जी, आप देखिए पढ़े होंगे ओमेगा बराबर किसके बराबर, ओमेगा बराबर होता है टू पाई एफ, हम सुने तो आपको पूछ रहा है लीनियर आवृत्ति, आवृत्ति पूछा है, रेखीय आवृत्ति यानी कि एफ पूछा है, इसको ओमेगा, तो ओमेगा के वैल्यू कितना है, ये पूरा है, तो सौ सॉरी सौ कितना हो जाए सौ सौ पाई टी बराबर कितना हो जाएगा? टू पाई एफ। तो पाई से पाई कटेगा बाबू, अरे सॉरी टी नहीं होगा, टी नहीं होगा, टी नहीं होगा, टी नहीं होगा, और टू से इसको काट देंगे सौ को, तो एफ बराबर कितना आ जाएगा? पचास, यानी कि लीनियर फ्रिक्वेंसी की जो वैल्यू होगी वो आपकी पचास बिल्कुल हो जाएगी। Option number B is the right. चलिए आगे देखते हैं जी बाबू, आगे करा उनचास का, उनचास का उनसठ का कि विद्युत लेपन में व्यवहार होने वाली धारा क्या है। देखिए current use in electroplating, electroplating में जो करंट होता है वो एसी होता है जी। ऑप्शन नंबर बी आपका बिल्कुल राइट हो जाएगा। चलिए आगे करा रखा है कि वस्तु से बड़ा आभासी प्रतिबिंब कौन बनाता है? अवतल दर्पण। ये क्वेश्चन टेन क्लास का है, पूछने वाला क्वेश्चन नहीं है। चलिए आगे आ जाओ, संपर्क में रखे दो लेंस की क्रम क्षमता पी वन और पी टू है, तो समतुल्य लेंस की क्षमता क्या होगी? देखिए दो गो लेंस है, पतले लेंस है, दोनों को कॉन्टैक्ट रखा गया, दोनों लेंस का पहला लेंस का पावर है पी वन, दूसरा का पी टू। तो जब हम लोग क्या करेंगे, सीरीज कॉम्बिनेशन करेंगे लेंस का, तो उसका टोटल यानी इक्विवेलेंट जो पावर होगा P one plus P two हो जाएगा। Option number D is the बिल्कुल राइट। चलिए आगे देखती है क्वेश्चन नंबर बासठ, किस रंग का तरंग दैर्ध्य सबसे कम होती है? देखिए तरंग दैर्ध्य यानी वेवलेंथ सबसे कम होती है वायलेट कलर का, लेकिन सबसे ज़्यादा होती है इससे रेड का, ठीक है ना। रेड का 740 नैनोमीटर होती है और वेवलेंथ का होता है 430 के आसपास। तो सबसे कम जो तरंग दैर्ध्य यानी कि वेवलेंथ जो होती है वो आपका वायलेट हो जाएगा, आपका बिल्कुल बैंगनी कलर बिल्कुल राइट हो जाएगा बासठ का। चलिए आगे देखते हैं जी तिरसठ का इंद्रधनुष का निर्माण किसके कारण होता है? देखिए इंद्रधनुष का निर्माण जो होता है वो आपका तीन घटना के कारण होता है। एक होता है आपका जिसको बोलते हैं T I R, total internal reflection, दूसरा जी रिफ्लेक्शन, रिफ्लेक्शन जिसमें लाइट का दो बार रिफ्लेक्शन होता है, दो बार होता है। जैसे जब वर्षा होती है ना, तो वर्षा होने के बाद क्या होता है ना कि जो वर्षा के बूंद होते हैं वो वायुमंडल के कणों में लटक जाते हैं और वही मेरा वर्षा की बूंद प्रिज्म के जैसा बिहेव करने लगता है और उसके अंदर में टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन होता है। रिफ्लेक्शन और रिफ्लेक्शन तीनों चीज़ होता है और साथ में लाइट का भी वन विक्षेपण होता है, डिस्पर्सन भी होता है। तो यहाँ पर अगर देखा जाए बाबू तो मेरा तो रिफ्लेक्शन भी होता है और डिस्पर्सन भी होता है, तो मेरा राइट आंसर कौन सा होना चाहिए? डिस्पर्सन। देखिए तीन चीज़ होता है तो इंद्रधनुष बनता है। एक आपका मैं बता रहा हूँ टी आई आर की वजह से भी होता है, यानी कि जब टी आई आर तो होना ही तो होना है, उसके साथ रिफ्लेक्शन भी होता है यानी कि सी वाला, और डिस्पर्सन ऑफ लाइट भी होता है, क्योंकि हम लोग को पता है कि वर्षा के प्रत्येक बिंदु हमें प्रिज्म के जैसा बिहेव करता है और प्रिज्म क्या होता है, डिस्पर्सन ऑफ लाइट देता है। तो आपका यहाँ पर जो राइट आंसर होना चाहिए और मेरे अनुसार आपका डी बिल्कुल राइट हो जाएगा, डिस्पर्सन ऑफ लाइट ज़्यादा यहाँ पर मान लेंगे, ठीक है। चलिए डी आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। आगे कहता है चौंसठ का, चौंसठ के कारण निम्नलिखित में कौन संधारित्र द्वारा अवरुद्ध करते हैं कि which of the following blocked by the capacitor. Capacitor किसको रोकता है? देखिए कैपेसिटर का क्या होता है, फिगर ऐसा होता है। तो देखिए अल्टरनेटिंग करंट यानी कि जो एसी होता है, एसी को ही नहीं रोकता कैपेसिटर, क्योंकि एसी इसके ऐसे होकर समझो चल जाता है। मैं ट्रिक बता रहा हूँ, अल्टरनेटिंग करंट को कैपेसिटर रेसिस्ट करवे नहीं करता, रोकता ही नहीं है। लेकिन डीसी करंट क्या होता है, जो सीधा चलता है, बाबू तो सीधा ही चलेगा, तो जब वो सीधा चलेगा तो इसको देखो रोक देगा। ये हो गया डीसी और ये हो गया एसी, तो एसी चला जाता है, एसी को नहीं रोकता कैपेसिटर, लेकिन डीसी करंट को विरोध करता है। तो आपका बिल्कुल यहाँ पर जो राइट आंसर होना चाहिए आपका ऑप्शन नंबर बी तब बिल्कुल राइट हो जाएगा, डीसी करंट को ये रोकता है। चलिए ठीक है, आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर पैंसठ में। पैंसठ में क्या रखा है बाबू कि 40 वाट और 60 वाट के दो बल्ब दोनों को 220 वोल्ट पर जोड़ा जाता है, तो उसके प्रतिरोध का अनुपात क्या होगा? तो बड़ा आसान है जी, आपका होगा आएगा तीन अनुपात दो आ जाएगा, ऑप्शन नंबर डी आ जाएगा। देखिए कैसे, मैं आपको बताता हूँ। देखिए पहला बल्ब है 40 वाट का, तो और ये तो शक्ति दे रखा है और ये भी दे रखा है, तो रेसिस्टेंस पूछा है, यानी कि एक आपका पी बराबर फार्मूला तो बी स्क्वायर बट्टा आर, आपको ये पता होना चाहिए, ठीक है ना। तो यहाँ से अगर हम तो इसको पी वन मान लेंगे, ठीक है, और इसको मानेंगे, इसको मानेंगे आर वन, लेकिन वोल्ट तो दोनों के लिए सेम ही है। तो पी टू के लिए क्या लिखोगे, पी टू के लिए लिखोगे बी स्क्वायर बट्टा आर टू का आर टू। तो क्या करोगे, तिरछा तिरछी दोनों, ये दोनों तो बराबर हो जाएंगे, यानी कि पी वन आर वन बराबर हो जाएगा पी टू are to का, बोलो होगा कि नहीं। तो इस हिसाब से बाबू तो पी वन बट्टा क्या हो जाएगा, पी टू बराबर हो जाएगा आर वन बट्टा are to, यानी कि मैं एक बार फिर से लिख दूँ, पी वन बट्टा पी टू आ रहा है निकालने के बाद, देखिए क्वेश्चन को समझिएगा तभी होगा, पी वन बट्टा पी टू बराबर कितना होगा, आर वन बट्टा आर टू, दोनों प्रतिरोध का अनुपात ये हो गया। तो पी वन कितना है जी चालीस, तो यहाँ की चालीस और पी टू कितना है साठ, इसको बनाते हैं जीरो से जीरो कट जाएगा, दो दूनी चार और दो तिहाई छः, यानी कि दो अनुपात तीन आएगा। चलिए मैं गलत बता रहा था, दो अनुपात तीन आपका राइट हो जाएगा। देखिए प्रतिरोध उनके प्रतिरोध का अनुपात, तो आपका दो अनुपात तीन आपका बिल्कुल राइट हो जाएगा बाबू, ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही मारा हुआ है आपका, ऑप्शन नंबर सी आपका राइट हो जाएगा। चलिए आगे क्वेश्चन आपका करा छियासठ में करा है ना कि पाँच पाँच सौ ओम का प्रतिरोध का, पाँच सौ ओम का प्रतिरोध का एक तार है, तो उसका चालकता क्या होगा। देखिए चालकता जो होता है, जो इसको हम लोग बोलते हैं कंडक्टिविटी, कंडक्टिविटी इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी किसको कहते हैं। देखिए कंडक्टिविटी जो होता है बॉस, वो आपका अगर सच में कहो तो रो होता है जो रेसिस्टिविटी का उल्टा होता है। तो यहाँ पर कंडक्टिविटी नहीं पूछना चाहिए था अगर देखा जाए तो, ठीक है ना, कंडक्टिविटी नहीं है बल्कि यहाँ पर आपका कंडक्टेंस पूछना चाहिए था, समझे मेरे अनुसार। देखिए कंडक्टेंस का क्या होता है, कंडक्टेंस जो होता है वो रेसिस्टेंस का उल्टा होता है, समझे। यानी कि जो सिग्मा जिसको हम लोग बोलते हैं, सिग्मा जो होता है वन बट्टा आपका रेसिस्टेंस के उल्टा होता है, यानी वन बट्टा रेसिस्टेंस को हम लोग कंडक्टेंस बोलते हैं। लेकिन ये कंडक्टिविटी पूछा है तो कंडक्टिविटी आपका रेसिस्टिविटी का होता है उल्टा, तो रेसिस्टिविटी यहाँ तो दिल है ही नहीं, और रेसिस्टिविटी कब निकलेगा, जब आर ए बट्टा एल करेंगे तो वो तो है ही नहीं। तो यहाँ पर आपका कंडक्टेंस पूछना चाहिए था, चालन पूछना चाहिए था, ठीक है ना। तो आपका इसी के अनुसार से लेकिन बनेगा, तो वन बट्टा कितना हो जाएगा, पाँच सौ हो जाएगा, सिंपल। तो इसको तुम सोल्व करोगे तो कितना आएगा बताओ, तो इसको क्या करोगे, इसको तुम भागा दोगे बाबू तो जीरो पॉइंट कितना आएगा टू, और जीरो पॉइंट टू को फिर सौ से करोगे तो zero point zero zero two, यानी कि ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल आपका राइट हो जाएगा। चलिए आगे देखते हैं हम लोग, आगे हम लोग देखते हैं सड़सठ का। सड़सठ का करा कि एन समान प्रतिरोध पहले श्रेणी क्रम में जोड़ा जाता है, उसके बाद समांतर क्रम में जोड़ा जाता है, तो अधिकतम तथा न्यूनतम प्रतिरोध का अनुपात क्या होगा। देखिए अगर एन प्रतिरोध को श्रेणी क्रम में जोड़िएगा तो, तो श्रेणी क्रम में जोड़ेगा तो R one R two R two R three dot dot पूरे तो सबको गुना कर दोगे एन, और फिर इसको समांतर क्रम में जोड़ोगे, देखिए अगर श्रेणी क्रम में जोड़ते हो तो एन इंटू आर हो जाएगा, ठीक है, और समांतर क्रम में जोड़ते हो तो आर बटा एन हो जाएगा, सिंपल। और अगर इसी का तुम अनुपात कर देते हो बाबू, आए इसी का अगर तुम अनुपात कर देते हो, ठीक है, तो ये आर से आर तो कट जाएगा, लेकिन ये एन ऊपर चल जाएगा तो एन गुने एन एस एन स्क्वायर हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर डी। देखिए अगर एन प्रतिरोध को सम श्रेणी क्रम में जोड़िएगा तो एन आर होगा, और समांतर क्रम में जोड़िएगा तो आर बटा एन होगा, और उसी का रेशियो पूछा है अनुपात, तो इसको मैंने सोल्व किया तो एन स्क्वायर आ गया, यानी ऑप्शन नंबर डी आपका बिल्कुल राइट हो जाएगा, ठीक है। चलिए अड़सठ का करा कि विभव मापी की स्वघनत्व को बढ़ाने के लिए क्या किया जाता है, तो तार की लंबाई बढ़ाया जाता है, ऑप्शन नंबर डी मारो ना जी, यानी कि पोटेंशियोमीटर के सेंसिटिविटी बढ़ाने के लिए आपको उसकी लेंथ को बढ़ा दो, ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल आपका राइट हो जाएगा। चलिए उनसठ उनहत्तर देखिए करा कि वैद्युत संबंधित किरचॉफ के द्वितीय नियम किससे है। देखिए द्वितीय नियम किसको बोलते हैं, केवीएल ला। केवीएल में क्या होता है वोल्टेज, और वोल्टेज में क्या होता है डब्ल्यू बट्टा चार्ज, और डब्ल्यू एक प्रकार क्या है energy, that means option number C the right हो जाएगा। और पहला क्या आता है केसीएल, केसीएल में करंट, और करंट आता है किससे, चार्ज से, यानी कि वो हो जाता है आवेश संरक्षण। समझ में आया, यानी कि किरचॉफ सेकेंड लॉ जो होता है, किरचॉफ का सेकेंड लॉ केवीएल होता है, और केबी और केवीएल में ऊर्जा संरक्षण के नियम के सिद्धांत पर कार्य करता है किरचॉफ वोल्टेज लॉ। चलिए लास्ट क्वेश्चन सत्तर का क्या करा है, निम्नलिखित में कौन चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का मात्रक नहीं है, which which on the following is not unit of magnetic field. देखिए मैग्नेटिक फील्ड का जो मात्रक नहीं है बॉस, वो आपका न्यूटन पर मीटर स्क्वायर नहीं है, यानी कि आपका ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल राइट हो जाएगा, ठीक है। चलिए तो इस तरह से मैंने सत्तर का सत्तर objective क्वेश्चन आप लोग को कराया। कुछ subjective क्वेश्चन भी देख लीजिए जो किस तरह से पूछा था। देखिए करा रखा इसमें नाभिकीय विखंडन और नाभिकीय संलयन के बीच में क्या अंतर है, बहुत आसान आया था क्वेश्चन। आगे करा रखा है कि रिडबर्ग कांस्टेंट क्या है, इसका यूनिट लिखिए, ये भी आसान था। वाटलेस करंट क्या है, ये भी आसान था। देखिए करा what is light emitting diode, light emitting diode क्या होता है, राइट इट्स वन एप्लीकेशन। कितना आसान क्वेश्चन है जी। देखिए बॉस हम एक ही बात बोलेंगे, आसान उसी व्यक्ति के लिए जो पढ़ता है, जो पढ़ने में मन लगाता है, जो मेहनत करके गया होगा, जो कठिन परिश्रम किया होगा, वही बच्चा बनाया होगा। बाकी सबके लिए तो ये हार्ड ही होगा ना। पाँचवें क्वेश्चन में आया था आपका कि define intensity of electric field at any point. देखो ना इसमें लाइकन गड़बड़ा गया होगा, लेकिन उसको पता नहीं होगा कि यहाँ पर intensity of electric field at any point पूछ दिया तो मतलब बहुत बड़ा सवाल कर दिया। नहीं, ये एक्चुअली में पूछा है, जानते हो क्या, इलेक्ट्रिक फ़ील्ड इंटेंसिटी का डिफाइन करो बस, और मात्रा लिखो। देखो यहाँ पर फार्मूला लिखा हुआ है ई बराबर आपका हो गया फोर्स अपॉन चार्ज, यानी कि it is defined as the electric force या electrostatics force act on the per unit charge is known as electric field intensity, और मात्रक न्यूटन पर कुलाम। कितना आसान था जी। देखिए आगे ना क्वेश्चन नंबर छः में एक नॉमरिकल क्वेश्चन दे दिया, नॉमरिकल बड़ा आसान है। किसी बंद पृष्ठ के अंदर इतना द्विध्रुव आघूर्ण का एक वैद्युत द्विध्रुव रखा गया है तो पृष्ठ निर्गत नेट फ्लक्स कितना होगा? बहुत, एक क्लोज के अंदर जी इतना आपका दे रखा है डायपोल मोमेंट पी बराबर टू गुने माइनस दस की पर माइनस छः अंदर में, तो पूछा टोटल फ्लक्स कितना निकलेगा। तो भाई हमें फ्लक्स के लिए तो गॉसेस लॉ बताया वन बट्टा epsilon naught into Q inside, तो तुम ही बताओ इस क्लोज सरफेस के अंदर टोटल तो चार्ज आपका जीरो ही रहेगा, भले डायपोल मोमेंट कुछ हो तो चार्ज तो जीरो ही रहेगा ना। तो आपका यहाँ पर छः का आंसर हो जाएगा zero, total flux zero. P type और एन टाइप में अंतर बताना था जी, बड़ा आसान था। शंट का दो उपयोग लिखना था, शंट रेसिस्टेंस क्या होता है, पृथ्वी के दो चुंबकीय तत्व का परिभाषा परिभाषित करना था, यानी कि define two magnetic element of the earth. Magnetic element of earth तो आपको पता है, एक हॉरिजॉन्टल वाला होता है, एक मैग्नेटिक डिक्लिनेशन होता है, आपको इस सब तो लिखना चाहिए था। भंवर धारा क्या है, इसके उपयोग लिखिए। What is the eddy current, write its uses. चलिए विद्युत चुंबकीय तरंग क्या है, निर्वात में इसका वेग किन कारकों पर निर्भर करता है, बड़ा आसान था। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव किसे कहते हैं लिखना था। साइक्लोट्रॉन क्या है, साइक्लोट्रॉन क्या है, स्टेट इट्स लिमिटेशन, ये भी बहुत आसान था बारह का जी। आगे तेरह का भी क्वेश्चन बड़ा आसान आसान दिया था। चौदह को ओमियो नॉन ओमियो यानी कि कंडक्ट, ओमिक कंडक्टिंग और नॉन ओमिक कंडक्टिंग रेसिस्टेंस बताना था। ज़्यादा देखिए आपको अगर मन से पढ़ कर गए होंगे, ध्यान से मेहनत करके गए होंगे तो पूरा का पूरा पक्का आप लोग बना लिए होंगे, इसमें कोई दिक्कत नहीं होगा आपको, ठीक है। तो इस तरह से देख लीजिए, बड़ा आसान आसान क्वेश्चन आया था। प्रकाश के ध्रुवीकरण को समझाए कितना, देखिए ये वाला क्वेश्चन हुआ आपका पूछ दिया, देखिए तो objective क्वेश्चन आपको दो नंबर पूछ दिया, कितना आसान है जी। ट्रांसफार्मर में होने वाली ऊर्जा की हानियों को लिखना था, कौन कौन सा हानि होता है, कॉपर लॉस वायर होता है, एडी करंट वाला होता है, हर्सलेटिस लूप वाला होता है, कितना तो आपको पता होगा। डब्ल्यू डब्ल्यू तथा फैक्स की व्याख्या करना था। दीर्घ में देखिए, दीर्घ में आपका कितना आसान क्वेश्चन पहले दिया जी, कितना आसान दिया बताओ तो। इलेक्ट्रिक डायपोल क्या है, इलेक्ट्रिक डायपोल की वजह से, ठीक है ना, हमें किसी भी पॉइंट पर इलेक्ट्रिक पोटेंशियल का फॉर्मूला सिद्ध करना था, कितना आसान है बताओ तो वाला। चलिए व्यतिकरण क्या है, what is the interference, find the expression of four fringe width in the Young's double slit experiment. ये क्वेश्चन आप लोगों को कितना सिद्ध करवाए होंगे टीचर, पक्का करवाए होंगे, बड़ा आसान है। तेईस का क्वेश्चन करा कि मानव की दृष्टि दोष का उल्लेख करें, उन्हें दूर करने के उपाय। देखो टेन क्लास का क्वेश्चन पूछिए आप, मानव की दूर दृष्टि दोष क्या है, निकट दृष्टि दोष क्या है, उसको उल्लेख करना था फिगर के साथ, बड़ा आसान आसान क्वेश्चन आया था जी। देखिए हम मैंने ये आपको वीडियो भी बनाया था आपके में कि प्रति चुंबकीय, अनुचुंबकीय, लौह चुंबकीय के गुणों का अंतर एकदम यही बनाया था मैं। देखो तो टच भी कर गया है, इतना आसान क्वेश्चन बताओ तो और क्या चाहिए, सब टच कर गया।
पच्चीस का भी बड़ा आसान था, छब्बीस का भी बड़ा आसान था। आपको मेहनत अगर करते तो आपको पक्का करंट नाइन्टी से प्लस ही आना चाहिए था जी, और आएगा ही, मेहनत की होंगी तो। तो इस तरह से subjective objective क्वेश्चन मैंने दोनों देखा उसको, ठीक है। तो इस तरह से आप लोग सही में मिला लिए होंगे, कितना सही किया होगा कितना गलत किया होगा। तो इस तरह से वीडियो करते हैं समाप्त, मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए ओके, गुड बाय।